गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आज की क्लास में। और आज हम करेंगे कक्षा छः का गणित विषय अध्याय चार, यानी कि लेसन नंबर फोर, आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाएँ। ठीक है, ये आपका आज का टॉपिक रहेगा बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों, जो इस चैप्टर का नाम है यानी कि आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाएँ, सबसे पहले हम ज्यामिति जो ज्योमेट्री यानी कि जो शब्द है उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। एक्चुअली बच्चों, जैसे आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, जो ज्यामिति यानी कि जो ज्योमेट्री है वो यूनानी शब्द जियोमीट्रॉन, राइट, जियोमीट्रॉन से बना है। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे बच्चों कि जियो यानी कि जी ई ओ जो लिखा है मैंने, जियो मतलब होता है भूमि और मीट्रॉन का मतलब होता है नापना। तो ना कहीं ना कहीं इसका मतलब ये हुआ कि उस टाइम पे जब इसकी स्थापना हुई या इसकी अवधारणाएं उन्होंने सोची, जो, जो लोग थे, इतिहासकार थे, तो उन्होंने देखा कि इसमें हमने क्या, किसका यूज़ करने के लिए क्या हमने जैसे भूमि को नापना, ये जो आपके सराउंडिंग में यानी कि जो आपके जो चारों तरफ जितनी भी वस्तुएं हैं कहीं ना कहीं वो एक मेजरमेंट के साथ ही यहाँ पे उपस्थित है। ठीक है, जैसे आप अगर कुछ भी देखेंगे यहाँ पे, किसी टावर को देखते हैं, किसी पुल को देखते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमें क्या पड़ती है, इसमें हमें एक मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ती है कि इनकी लेंथ क्या है, इनकी ब्रेथ क्या है, यानी कि लंबाई चौड़ाई हमें इनकी पता होनी चाहिए। ठीक है, तो ये यहाँ से एक अवधारणा यानी कि एक कॉन्सेप्ट का जन्म हुआ, तो इसे हम जिसे हम क्या बोलते हैं, ज्यामितीय अवधारणाएं ही बोलते हैं। ठीक है, अब बच्चों इस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने यहाँ पे नोट कर रखी है। सबसे पहला है जैसे आपके पास बिंदु यानी कि पॉइंट। कोई आपसे पूछ सकता है बच्चों कि बिंदु क्या होती है, यानी कि बिंदु मतलब होता है डॉट। ठीक है, जिसकी ना लंबाई होती है ना चौड़ाई होती है, वो क्या कहलाएगा आपका बिंदु। भाई यही तो होता है भाई। अगर जैसे मैंने जैसे यहाँ पे तीन उदाहरण के तौर पे तीन बिंदु यहाँ पे दर्शा रखे हैं, उनके नाम दे रखे हैं ए बी सी। तो देखो यहाँ पे ये डॉट है, ठीक है, यानी एक पॉइंट है, यहाँ पे दूसरा डॉट है, ये भी एक पॉइंट है, यहाँ पे एक तीसरा है जिसको नाम दे रखा मैंने सी। तो क्या इनकी लेंथ है, क्या इनकी ब्रेथ है, ना इनकी लंबाई है ना चौड़ाई है। तो जिसकी लंबाई भी नहीं है चौड़ाई भी नहीं है तो उसे हम क्या बोलते हैं, बिंदु यानी कि पॉइंट कहलाता है। ठीक है, समझ में बात आई। चलिए बढ़ते हैं आगे। दूसरा है आपके पास रेखाखंड, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं लाइन सेगमेंट। बच्चों रेखाखंड का मतलब ये हुआ कि जिसके अंत बिंदु यानी जो एंड पॉइंट्स होते हैं वो स्थिर होते हैं, स्थिर मतलब फिक्स होते हैं। ठीक है, अब आप बोलोगे सर कि फिक्स कैसे, फिक्स का मतलब होता है कि जिनको आप एक्सटेंड नहीं कर सकते, जिनको आप आगे नहीं बढ़ा सकते, मतलब आप आगे इसको नहीं एक्सटेंड कर सकते, आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। इसका मतलब ये दोनों पॉइंट क्या कहलाएंगे, फिक्स। दोनों मतलब जहाँ से वो स्टार्ट हुआ था ये बिंदु और ये क्या है आपका लास्ट क्या है, बी बिंदु। ठीक है, ये दोनों क्या है, स्थिर। और स्थिर होने के लिए हमें क्या दिखाना पड़ता है, गणित की भाषा में इनको यहाँ पे एक डॉट डॉट जैसा आपको दिख रहे हैं, ठीक है। तो इसको नाम दे दिया मैंने ए बिंदु, इसको दे दिया मैंने बी बिंदु। तो जिसके अंत बिंदु यानी कि एंड पॉइंट, एंड माने किनारे किनारे के पॉइंट, एक किनारा दूसरा किनारा क्या होते हैं, स्थिर होते हैं। तो इस टाइप का जो हमें एक नई आकृति हमें मिलकर जब हम इनको ज्वाइन करते हैं, मिलाते हैं और इस प्रकार जो हमें एक आकृति मिलती है बच्चों, उसे हम क्या बोलते हैं, रेखाखंड यानी लाइन सेगमेंट बोलते हैं। इसको जो निरूपण है, निरूपण हम कर देते हैं इसको ए बी, जैसे मैंने लिखा ए बी, अगर ए बी रेखाखंड को मुझे दिखाना है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए बी के ऊपर एक बार, इसे क्या बोलते हैं, एक बार, सिंपल सा, ठीक है। तो इसे हम समझ में बात आई, इसे बोलते हैं हम रेखाखंड। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, एक आता आपके पास रेखा, क्या आता है बच्चों, रेखा। रेखा माना लाइन। तो रेखा का मतलब ये होता है कि जिसके अंत बिंदु, जैसे मैंने यहाँ पे कहा था अंत बिंदु यानी एंड पॉइंट्स, वैसे ही यहाँ पे भी है जिसके अंत बिंदु एंड पॉइंट स्थिर ना हो यानी कि फिक्स ना हो। जहाँ पे फिक्स नहीं होते वो कहलाता आपका रेखा, जहाँ पे फिक्स होते वो कहलाता आपका रेखा खंड। ध्यान दीजिएगा दोनों में बहुत अंतर है, ठीक है। जिसके अंत बिंदु यानी कि इस एंड पॉइंट स्थिर यानी कि फिक्स ना हो उसे हम क्या बोलते हैं, रेखा बोलते हैं। जैसे आप देख रहे होंगे यहाँ पे, यहाँ पे मैंने देखो एरो का साइन लगा रखा है, इसे क्या बोलते हैं, किरण, जैसे लगा रखा है यहाँ पे एरो, एरो तीर का साइन। तो इसका मतलब क्या है, दोनों तरफ, इसका मतलब इसको आप आगे बढ़ा सकते हैं, इधर से भी आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। समझ में बात आई। तो इसे हम क्या बोलेंगे, रेखा बोलेंगे। क्लियर है। इसका जो निरूपण का होगा वो देखते हैं कैसे लिख सकते हैं बच्चों। इसको निरूपण करने का तरीका होगा आपका ए बी के ऊपर एक बार, लेकिन पिछली बार आपने देखा था जब रेखाखंड में बार को मैंने सिंपल सा ऐसा लिखा था, यहाँ पे क्या होगा आप देख होंगे बार ना होके यहाँ पे क्या है, दोनों तरफ क्या है, तीर का निशान है, इधर भी उधर भी, तो इसे बोलते हैं हम रेखा। यानी कि अगर मुझे दिखानी कोई रेखा ए बी तो मैं कैसे दिखाऊंगा, ए बी के ऊपर दोनों बार, लेकिन बार पे क्या होगा आपका एरो आपको जैसे दिख रहा है, ठीक है। अब बात आती है बच्चों किरण, तीसरा है आपका किरण यानी कि रे। रे किसे बोलते हैं, जिसका एक बिंदु क्या होता है यानी एक पॉइंट क्या होता है, स्थिर होता है यानी फिक्स होता है, और दूसरा बिंदु क्या होता है, स्थिर ना हो। तो आपको पता है कि अभी मैंने बताया आपको कि स्थिर का मतलब क्या हुआ, जैसे यहाँ पे डॉट लग गया, और जो स्थिर नहीं होता उस पर क्या लगता है, एक तीर का साइन लगता है, तीर का निशान दिख रहा है आपको, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं किरण, ठीक है। इसको जो निरूपण का तरीका होगा वो होगा ए बी के ऊपर तीर का निशान। तो अगर ऐसा लिखा है आपके पास तो आप इसके लिए बोलेंगे क्या कि एक, एक किरण है। अगर ऐसा लिखा है बच्चों तो इसको बोलेंगे आप क्या है, ये आपके पास रेखा है। और ए बी अगर सिंपल सा ए बी के ऊपर एक लाइन है यानी बार है तो इसे बोलते हैं हम रेखा खंड। ये आपने बच्चों तीनों ही चीज़ें मैंने आपको बताई, तीनों में ही बहुत अंतर होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अगला है आपके पास प्रतिच्छेदी रेखाएं यानी इंटरसेक्टिंग लाइन। प्रतिच्छेद मतलब होता है जो एक दूसरे को कहीं किसी बिंदु पर काटती है, ठीक है, प्रतिच्छेद करती है, एक बिंदु से होकर पास होती है, गुजरती है, आप कुछ भी बोल सकते हैं, उसे बोलते हैं हम प्रतिच्छेदी रेखाएं। जब दो रेखाएं, इसकी परिभाषा आप ऐसा लिख सकते हैं, जब दो रेखाएं किसी बिंदु से होकर गुजरती है तब रेखाएं बिंदु पर, यानी कि जिस बिंदु से वो पास होकर जा रही है, गुजर रही है, उस बिंदु पर क्या कहलाएगी, वो बिंदु पर परिच्छेद हम ये बोलेंगे, बोल सकते हैं कि उस बिंदु पर क्या कर रेखाएँ इंटरसेक्ट यानी परिच्छेद करती है। तो जैसे उदाहरण के तौर पर मैंने दो रेखाएँ यहाँ पे लिख रखी है, एक है आपके पास एल वन और दूसरी है क्या है एल टू, ठीक है, समझ में बात आई। रेखाएँ मतलब जिनके दोनों बिंदु क्या नहीं होते, स्थिर नहीं होते। देखो एरो का साइन लगा रखा है, इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी, तो एल वन एल टू, तो कहाँ पे कहाँ से गुजर रही है दोनों, एक बिंदु है यहाँ पे पी, दोनों ही वहीं से गुजर रहे हैं। तो इसका मतलब जो बिंदु पी होगा बच्चों वो क्या कहलाएगा आपका परिच्छेदी, वो क्या कहलाएगा परिच्छेद इंटरसेक्ट पॉइंट कहलाएगा, ठीक है, यानी परिच्छेद बिंदु कहलाएगा पी, ठीक है। और इनको हम क्या बोल सकते हैं एल वन एल टू को परिच्छेदी रेखाएँ यानी इंटरसेक्टिंग लाइंस। अगला आपके पास समांतर रेखाएँ यानी कि पैरेलल लाइंस। पैरेलल लाइंस बच्चों आपने सुना होगा पहले भी, अगर नहीं सुना है तो आप यहाँ पे जरूर समझिएगा इसको। जब दो या दो से अधिक रेखाएँ एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद न करें, यानी कभी भी अगर आप जितना भी उनको एक्सटेंड कर ले, जितना भी आप उनको बढ़ा ले, और वो कभी भी एक दूसरे को परिच्छेद, परिच्छेद मतलब जैसे मैंने अभी बताया एक दूसरे को कभी ना काटे, तो इसका मतलब वो रेखाएँ क्या कहलाएगी आपकी समांतर रेखाएँ कहलाएगी, यानी कि पैरेलल लाइंस कहलाएगी। जैसे यहाँ पे मैंने उदाहरण दे रखा आपको कि एक रेखा क्या है एल वन है, एक क्या है एल टू है, एक मैंने क्या कर रखा है एल थ्री। तो ये देखो अगर आप इसको आगे भी बढ़ा दोगे बच्चों, कभी स्केल से स्केल ले लीजिए, ले लीजिएगा आप, और इसको भी आगे बढ़ा दोगे तो ये आप देखोगे कभी एक दूसरे को कभी नहीं काटेगी, एक दूसरे को कभी परिच्छेद नहीं करेगी। तो ऐसे रेखाओं को हम क्या बोलते हैं समांतर रेखाएँ यानी पैरेलल लाइंस हम इनको कहेंगे, ठीक है। बच्चों इस चैप्टर का एक पार्ट तो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि जो आपका जो कॉन्सेप्ट था वो अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमने इस चैप्टर में करना क्या है। अब मैं बढ़ता हूँ प्रश्नावली 4.1 की ओर। देखिए पहला क्वेश्चन है आपके पास, संलग्न आकृति का प्रयोग करके निम्न के नाम लिखिए। यानी कि एक आपके पास जैसे पेपर में अगर एक क्वेश्चन आएगा तो आपके पास एक आकृति बनी बुनी होगी पहले, जैसे ये आपको दिखाई दे रहा है आपके स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। इसमें आपसे चार क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसके चार पार्ट है। क्वेश्चन नंबर वन के पहला पार्ट है कि पाँच बिंदु हमें बताने हैं, दूसरा है एक रेखा हमें बतानी है, तीसरा है चार किरणें हमें बतानी है इसमें, और चौथा है उसमें पाँच रेखाखंड। समझ में बात है, पाँच रेखाखंड मतलब होता है कि फाइव लाइन सेगमेंट, चार किरणें मतलब होता है कि फोर रेज, एक रेखाखंड का मतलब होता है आपका लाइन सेगमेंट लाइन, एंड पाँच बिंदु का मतलब होता है फाइव पॉइंट्स। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि सबसे पहले आपने देखा पाँच बिंदु, तो इसका आंसर मैंने यहीं पे लिखे हैं। तो पाँच बिंदु कौन कौन से दिख रहे हैं आपको, आपको साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे कौन कौन से बिंदु है। देखो यहाँ से D E O C B ये आपको दिख रहे होंगे, कहीं से भी कर लीजिए आगे पीछे, डी ई ओ बी कर लीजिए, फिर यहाँ पे सी कर लीजिए, तो ये आपका आंसर हुआ। एक रेखा खंड, ठीक है, एक क्या है आपका, एक रेखा खंड नहीं सॉरी एक रेखा, रेखा मतलब जिसके दोनों बिंदु क्या होते हैं, स्थिर नहीं होते, फिक्स नहीं होते, उनको आप बढ़ा सकते हैं। तो देखो यहाँ पे डी ई है, देखो ये डी, वैसे इसको मान रहा हूँ पूरा रेखाखंड यहाँ से लेकर यहाँ तक, देखो यहाँ पे भी एरो का साइन, यहाँ पे भी एरो का साइन, उनके बीच क्या है, दो बिंदु क्या है डी ई, तो आप लिख सकते हैं डी ई, दूसरा लिख सकते हैं डी बी, जितने भी इनके बीच पड़ रहे हैं वो सारे रेखाखंड रेखा ही होंगे, D E D B ठीक है, ओ ई, ओ बी, ये सारे क्या होंगे, रेखा होंगे, क्योंकि इसके ऊपर ही पड़ रही है। कहीं ना कहीं देखो यहाँ पे भी तीर का निशान है, इधर भी तीर का निशान है, तो इसमें क्या लिख सकते हैं आप, ये लाइन, लाइंस होंगी, यानी कि रेखा होंगी। अब आएंगे बच्चों चार किरणें। चार किरण का मतलब होता है एक जिसका एक फिक्स पॉइंट होता है, एक तरफ क्या होता है, फिक्स पॉइंट नहीं होता। जिधर फिक्स पॉइंट नहीं होगा इसका मतलब वहाँ पे एरो का साइन यानी तीर का निशान जैसा कुछ आपको दिखाई देगा। तो चार किरणें क्या है, ओ डी, देखो यहाँ से देखो ओ डी, अगर मैं यहाँ से लूँ इसको और यहाँ तक, तो देखो ये फिक्स पॉइंट ही माना जाएगा और ये क्या हो जाएगा आपका, फिक्स पॉइंट नहीं है, तो ओ डी, ठीक है। दूसरा ओ ई, ओ ई, देखो ओ फिक्स पॉइंट है, ई मतलब इधर का पूरा ले रहा हूँ, ठीक है। ओ सी, ओ सी दिख रहा है आपको ये एरो ऐसा, एक तरफ फिक्स पॉइंट है और एक तरफ क्या है, फिक्स पॉइंट नहीं है। और अगला है आपका ओ बी, देखो ओ बी, एक तरफ फिक्स पॉइंट नहीं है और एक तरफ क्या है, फिक्स पॉइंट है। क्लियर है। अगला देखिएगा बच्चों पांच रेखाखंड। रेखाखंड मतलब होता है जिनके दोनों बिंदु क्या होते हैं, अंत पॉइंट क्या होते हैं जिनके फिक्स होते हैं, तभी तो ये मैंने रेखा एक बार खींचा है। डी ई, देखो यहाँ पे डी, अगर इसी में देखो इस डी ई, अभी इसी को उसने क्या बोला था, रेखा भी बोला था, क्योंकि उस टाइम यहाँ से लेकर यहाँ तक ले रहा था वो। आज जब रेखा खंड की बात आई तो उसने यहाँ से लेकर यहाँ तक ले लिया, ठीक है। D E, O E, O C, यहाँ तक मान लो, फिर तीर का निशान मान लो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक चलोगे तो O C, O B and O D, O D, ये दोनों बिंदुओं को ले रहा हो, तो इसका मतलब क्या है, रेखा खंड है। और अगर इसी को अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक ले लेगा, देखो ओ से लेकर यहाँ तक ले लेगा तीर का निशान तक, तो ये क्या बन जाएगा आपका, किरण बन जाएगी। समझ में बात आई। तो ऐसा आपने देखा कि हमने इसका आंसर कैसे कैसे हमने इसको सॉल्व किया। तो उम्मीद है बच्चों कि आपको ये समझ में आएगा। Thank you, thank you so much.